धीरे धीरे लॉकडाउन में जो है ढील दी जा रही है और लोगों की ज़िंदगी जो है पटरी पर लौट रही है। वहीं हम बातचीत करें कैथल बस स्टैंड पर इस समय हम मौजूद खड़े हैं, जहाँ बहुत चहल पहल रहती थी और अब हरियाणा रोडवेज का जाम हुआ चक्का जो लगभग दो महीने से जाम है, ये रफ्तार पकड़ने की फिराक में है और जो हरियाणा रोडवेज आपको एक बार फिर से रोडों पर चलती हुई नज़र आएंगी और रोड की शोभा बढ़ाती हुई आपको नज़र आएगी। लेकिन ये बस कैसे कैसे कहाँ कहाँ पे जाएंगी, किस तरह से इनका टूर डिज़ाइन किया गया है, प्लानिंग है और टाइमिंग भी हम आपको बताएंगे। यहाँ से कल तीन बसें जो सूचना हमारे पास है यहाँ से जाएगी। कैथल से रोहतक जाने का जो समय है सुबह आठ बजे और हिसार जाने का समय जो है दस बजे और सिरसा जाने का जो है समय दस बजे है। वहीं वहाँ से आने का समय भी मैं आपको बताना चाहता हूँ कि रोहतक से कैथल का आने का समय जो है एक बजे है और वहाँ से हिसार से जो कैथल के लिए चलेगी वो साढ़े तीन बजे चलेगी और सिरसा से कैथल के लिए बस आपको मिलेगी वो तीन बजे आपको मिलेगी। तो आप ये टाइमिंग कंफर्म करें और आपको ऑनलाइन बुकिंग करवाना होगा। ऑनलाइन बुकिंग के बिना आपको नहीं टिकट दी जाएगी और आगे की जानकारी आपको देंगे मेरे सहयोगी मोहन नायक।
बिल्कुल, जिस तरह से मेरे सहयोगी सन्नी द्वारा जो जानकारी दी गई है कि हरियाणा रोडवेज़ द्वारा जो शेड्यूल जारी किया गया कि हरियाणा रोडवेज़ की बसें जो हैं अब सड़कों पर दौड़ती नजर आएगी। तमाम तस्वीरें इस समय कैथल बस स्टैंड की हैं जहां चहल पहल नजर आती थी, लेकिन लॉकडाउन के तहत लगभग दो महीने बीत जाने के बाद अब जो रोड बसें हैं वो चलती हुई नजर आएंगी, क्योंकि दो महीने से ये बसें जो हैं जिनका चक्का जाम है और रोडवेज़ के जो डिपो है जो वहाँ पर ये रुकी हुई हैं, रोकी थमी हुई हैं। लेकिन कल जिस तरह से हरियाणा राज्य सरकार द्वारा रोडवेज़ ने नियम बनाया है और जो शेड्यूल जारी जारी किया गया जिसमें कैथल डिपो की तीन बसें जो हैं कैथल डिपो से चलेंगी, जो कैथल से रोहतक, सिरसा और हिसार के लिए चलेंगी, जिनकी समय सारणी मेरे सहयोगी द्वारा बताया गया कि कैथल से रोहतक की जो बस है वो सुबह आठ बजे चलेगी और कैथल से सिरसा की बात करें तो दस बजे जो है वो यहाँ से जाएगी और कैथल से हिसार की अगर हम बात करें तो दस बजे यहाँ से रवाना होगी। लेकिन वहीं पर बात करें कि वापसी आने का जो शेड्यूल है जिसमें सिरसा से कैथल की अगर हम बात करें तो लगभग तीन बजे जो है वो बस यहाँ पर पहुँचेगी और रोहतक से कैथल जो बस आएगी वो एक बजे यहाँ पहुँचेगी और हिसार से जो कैथल बस पहुँचेगी वो साढ़े तीन बजे पहुँचेगी। लेकिन यात्रियों को इसमें सफ़र करने के लिए ऑनलाइन बुकिंग करवानी पड़ेगी, जिस तरह से सरकार द्वारा हिदायत दी गई थी कि आपको बस में अगर सफ़र करना है तो आपको ऑनलाइन बुकिंग करवा कर ही आप सफ़र कर पाएंगे, क्योंकि बस के अंदर जो है टिकट वो जो नहीं काटी जाएगी। ऑनलाइन अगर आप टिकट बुक करवाएंगे तो आप उसमें सफ़र कर पाएंगे। लेकिन सरकार द्वारा हिदायत ये दी गई है कि आप 30 यात्रियों से ज़्यादा इसमें सफ़र नहीं कर सकते हैं। 30 यात्रियों से अधिक जो है उसकी जो बुकिंग भी जो है नहीं हो पाएगी। लेकिन कैथल से तमाम जानकारियाँ Kaithal Breaking TV के माध्यम से आपको दी जा रही हैं, जहां पर हर एक सूचना आप तक पहुंचाई जा रही है। हमारे यूट्यूब चैनल को आप सब्सक्राइब करें, शेयर करें, हमारी खबर को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोग को जानकारी जो है तमाम जानकारियाँ लोगों तक पहुंच सके। आप देखते रहिए Kaithal Breaking TV.